प्यारे छात्रों, Prakash Hindi Teacher चैनल में आपका स्वागत है। आज हम अध्ययन करेंगे प्रत्यय। 20 नंबर के अंतर्गत आने वाले महत्वपूर्ण प्रश्नों में ये भी है प्रत्यय। तो प्रत्यय किसे कहते हैं देखें। जो शब्द या शब्दांश किसी शब्द के अंत में जुड़ करके या किसी शब्द के पीछे जुड़ करके उसके अर्थ को बदल देते हैं, प्रत्यय कहलाते हैं। प्रत्यय के प्रकार कितने प्रकार के होते हैं? दो। नंबर एक कृदंत प्रत्यय, नंबर दो तद्धित प्रत्यय। कृदंत का मतलब जो क्रियाओं के अंत में प्रत्यय लगाए जाते हैं वो कृदंत प्रत्यय कहलाते हैं। जैसे खाना, पीना, सोना, जागना, जो भी है, सजावट, लिखावट, लिखाई, पढ़ाई, ये सब क्या हैं? ये कृदंत प्रत्यय के अंतर्गत आएंगे। और तद्धित प्रत्यय, तद्धित प्रत्यय वे प्रत्यय होते हैं जो संज्ञा, सर्वनाम या विशेषण आदि के अंत में जुड़ करके उसके अर्थ को बदल देते हैं। जैसे ये देख लें, अच्छाई, भलाई, सुंदरता, बचपन। अच्छा, भला, सुंदरता, बचपन, ये जो है संज्ञा है, भाववाचक संज्ञा है, तो यह तद्धित प्रत्यय कहलाएंगे। एक बार देख लें, प्रत्यय जो शब्द या शब्दांश किसी शब्द के अंत में जुड़कर उसके अर्थ को बदल देते हैं उन्हें प्रत्यय कहते हैं। ठीक। प्रत्यय के प्रकार, प्रत्यय निम्नलिखित दो प्रकार के होते हैं। कृदंत प्रत्यय क्रिया यानी धातु, संस्कृत में इसे धातु कहते हैं क्रियाओं को। क्रिया के अंत में जुड़ने वाले प्रत्यय को कृदंत प्रत्यय कहते हैं। जैसे पढ़ाई, लिखाई, घबराहट, सजावट आदि। पढ़ना, लिखना, घबराना, सजाना, इसी पर ना हटा करके आई जोड़ दिया तो क्या बन गया? पढ़ाई, लिखाई। घबराना से घबराहट बना, सजाना से सजावट बना। तो ये सब जो है कृदंत प्रत्यय के अंतर्गत आएंगे, यानी इनमें क्रिया जुड़ी हुई है। और तद्धित प्रत्यय संज्ञा, सर्वनाम तथा विशेषण आदि के अंत में जुड़ने वाले प्रत्यय को तद्धित प्रत्यय कहते हैं। जैसे अच्छाई, भलाई, सुंदरता, बचपन आदि।
ये सुंदरता, बचपन, बुढ़ापा, जवानी, ये सब क्या है? भाववाचक संज्ञाएं हैं। तो ये संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण के अंत में जो जुड़ेंगे वो तद्धित प्रत्यय कहलाएंगे। अब देखिए, जो हाई स्कूल में निर्धारित है यूपी बोर्ड के द्वारा सात प्रत्यय यहाँ तक, लेकिन मैंने जो है और जो है आपके सिलेबस में जो है उनको भी नोट कर दिया है ताकि कहीं से भी आ जाए तो आप जो है उसको हल कर ले जाएं, कोई प्रॉब्लम ना आए। देखिए, आई, आई जो है हम शब्द के अंत में जोड़ेंगे तो क्या बनेगा? पढ़ना में आई जोड़ा तो पढ़ाई, लिखना से लिखाई, भला से भलाई और खट्टा से खटाई, सब में आई जुड़ी हुई है अंत में। तो पढ़ाई, लिखाई, भलाई, खटाई। त्वा, त्वा जोड़ना है महत्व, कवित्व, प्रभुत्व, ममत्व। ये त्वा जो है शब्द अंत में जुड़ा हुआ है तो ये बन गया आपका। आगे देखें, ता, महानता, सज्जनता, दीनता, गुरुता, ये जो है सब भाववाचक संज्ञा बन गई। ता जुड़ा तो। पन, लड़कपन, बचपन, भोलापन, पागलपन, ये तद्धित प्रत्यय के अंतर्गत आ जाएंगे। और ये पढ़ाई लिखाई जो है कृदंत प्रत्यय के अंतर्गत आ जाएंगे। देखिए, हट, घबराहट, गड़गड़ाहट, गर्माहट, जगमगाहट, ये सब जो है हट अंत में जुड़ा तो बन गया। वाह, दिखावा, पहनावा, चलावा और मिलावा। तो यानी एक एक जो है प्रत्यय से मैंने चार चार जो है शब्द बना दिए हैं। आगे देखें, वट, मिलावट, सजावट, बनावट, लिखावट, यानी वट जोड़ करके अंत में आपको ऐसे शब्द बनाना है इस तरीके से। वान जोड़ना है, गाड़ीवान, पहलवान, बलवान, रूपवान। इसके अलावा आप और भी बना सकते हैं। ईय, माननीय, आदरणीय, सम्माननीय और दैवीय, ईश्वरीय, कुछ भी आप बना सकते हैं। मान, श्रीमान, बुद्धिमान, अपमान, गतिमान। इक, दैनिक, मौलिक, मूल से मौलिक और दिन से दैनिक, मास से मासिक बन गया आपका और वर्ष से जो है वार्षिक बन गया। तो सब में एक प्रत्यय लगा हुआ है। वैया, गवैया, लिखैया, पढ़ैया, चलैया, ये सब क्या है? वैया प्रत्यय के योग से बने शब्द हैं। आगे देखो, औती, बपौती, बुढ़ौती, कठौती और फिरौती। तो यह तेरह जो है प्रत्यय हाई स्कूल के सिलेबस में हैं, लेकिन मैंने तेरह जो है गिनती जो है शुभ नहीं माना है, इसलिए एक जो है और जोड़ दिया है। ये टाप प्रत्यय है प्यारे छात्रों, संस्कृत में एक होता है टाप प्रत्यय। तो किसी पुल्लिंग शब्द के अंत में यदि टाप प्रत्यय लग जाएगा तो स्त्रीलिंग बन जाएगा। इसका चिन्ह क्या होता है? आ, यानी बड़ा। अंत में देखिए, इसे राम से रामा, राम में टाप प्रत्यय लग गया तो रामा बन गया। श्याम में टाप प्रत्यय लगा दिया यानी आ की मात्रा तो श्यामा बन गया। गुप्ता, गुप्त शब्द है, अंत में मैंने टाप प्रत्यय लगा दिया तो गुप्ता बन गया। मिश्र, मिश्र में टाप प्रत्यय लगा दिया तो मिश्रा बन गया। कुछ ऐसे शब्द होते हैं कि जहाँ पर हम पुल्लिंग शब्दों के अंत में यदि टाप प्रत्यय लगा दें तो स्त्रीलिंग बन जाता है। जैसे राम से रामा, श्याम से श्यामा, मिश्र है, टाप प्रत्यय लगा दिया आ की मात्रा तो मिश्रा हो गया। शुक्ल में शुक्ला, गुप्त में गुप्ता और मौर्य में मौर्या। लेकिन हमारे कुछ ऐसे संस्कृत के अलावा जो है अंग्रेजी का प्रचलन है, जहाँ मिश्रा, शुक्ला, मौर्या ये सब लिखे जाते हैं। तो लोगों को एक तो हाईलाइट होने के चक्कर में और दूसरा जो है अज्ञानता के कारण जो है पुल्लिंग का स्त्रीलिंग स्वयं बना लेते हैं। इसे गुप्ता चाट भंडार, मौर्या खाद भंडार और जो है इस तरीके से रामचंद्र शुक्ल थे, प्रताप नारायण मिश्र थे, मैथिली शरण गुप्त थे। इन लोगों ने कभी गुप्ता न शुक्ला मिश्रा नहीं लिखा। क्यों? क्योंकि संस्कृत के प्रकांड विद्वान थे, अंग्रेजी के प्रकांड विद्वान थे, हिंदी के भी प्रकांड विद्वान थे। इसलिए जो है इन लोगों ने जो है मिश्रा शुक्ला उपाध्याय यानी नहीं लिखा।
तो ऐसे शब्द जो होते हैं, मैंने इसलिए रख दिया है कि आप जो है इन शब्दों के अर्थ को जानें और इन जो है बुराइयों से बचे रहें। तो ऐसे शब्द जो है जहाँ टाप प्रत्यय लग जाता है तो पुल्लिंग का स्त्रीलिंग बन जाता है। इसे कमल, कमल जो है पुल्लिंग है, लेकिन कमला आ की मात्रा लगा दिया तो स्त्रीलिंग हो गया। श्याम, श्यामा। तो इस तरीके से जो है आपके सामने मैंने प्रत्यय रखा, आप इनको तैयार कर लें। एक नंबर जो है परीक्षा में पक्का है। तो ऐसे ऐसे जो 20 नंबर के आएंगे जो है हाई स्कूल में, वो आप परीक्षा की दृष्टि से एक नंबर आपका पक्का है। तो प्यारे छात्रों, हम उम्मीद करते हैं कि आप समझ गए होंगे बेहतर ढंग से। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। स्क्रीनशॉट ले लें ताकि नोट करने में प्रॉब्लम ना आए।